श्री महालक्ष्मी नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आठ राशियां विशेष ही शुभ रहने वाली हैं और इस दिन से इन राशियों का भाग्योदय होगा। योग पहले से ही अच्छे चल रहे हैं, लेकिन इस दिन से इनका योग बहुत ही भाग्यशाली रहेगा। बारह राशियों पर इस दिन माता लक्ष्मी की कृपा रहेगी, लेकिन ग्रहण के हिसाब से आठ राशियों का राशिफल मैं आपको बताऊंगा जो बहुत ही शुभ रहने वाली हैं। अट्ठाईस तारीख का Mahalaxmi vrat है और उनतीस का जीवित पुत्र का व्रत है। आप सभी जानते हैं कि Mahalaxmi vrat का कितना महत्व है। साथ ही जीवित पुत्र का व्रत, जिन्होंने मरे हुए लड़कों को जीवित कर दिया, इतना महत्व है इस व्रत का। यह व्रत बहुत ही कठिन होता है। माता लक्ष्मी का जो व्रत है यह राधाष्टमी से प्रारंभ होता है और जिस दिन Mahalaxmi vrat होता है उस दिन तक चलता है। सोलह दिन का यह व्रत होता है। सोलह धागे का एक धागा, सोलह गांठ का एक धागा धारण किया जाता है जो माता लक्ष्मी का धागा होता है, पीला धागा। इस दिन माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है और हाथी की प्रतिमा बना करके माता लक्ष्मी की विधि विधान से पूजा की जाती है। इस दिन सभी व्रत वाले एक पीला धागा धारण करते हैं जो संतान के लिए ही होता है। इस दिन आप विशेष उपाय भी करें। राशियों की जानकारी से पहले मैं आपको उपाय बताऊंगा, उसके बाद राशियों की जानकारी दूंगा। Mahalaxmi vrat वाले दिन आप माता लक्ष्मी के सामने चौमुखी आटे का दीपक जलाएं मनोकामना भूल करके। उनके सामने बड़ वृक्ष पर इक्कीस चावल के दाने और इक्कीस ही चने के दाने रख करके श्री लिख करके माता लक्ष्मी के सामने अर्पण करें। जब आप कथा सुन लें तो उस समय पीला धागा जो आपने धारण किया है वो माता के सामने अर्पण कर दें और माता के सामने से एक धागा लेकर के आप और साथ में आप पीली कौड़ी और गोमती चक्र भी लेकर के जाएं। वह कथा सुनते समय माता के सामने अर्पण कर दें हल्दी का टीका लगा के। जब कथा पूरी हो जाए तो वो धागे के साथ में आप ले लें और पीले कपड़े में बांध करके आप अपनी तिजोरी में रखेंगे तो कभी भी आपके घर से धन खत्म नहीं होगा। आपका धन दिन दूना रात चौगुना बढ़ेगा, इतना महत्व है। धन, संतान, सुख, समृद्धि सब कुछ प्राप्त होता है। दूसरे दिन जो व्रत होता है ये विशेष ही प्रभावशाली व्रत होता है। इस दिन जीवतवान भगवान की पूजा की जाती है, कलश की स्थापना की जाती है। जब कलश की स्थापना कर रहे हो तो उस समय एक भोजपत्र पर अपनी मनोकामना लिख करके वहां पर रख दें, आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। सबसे पहली है mesh Rashi. mesh Rashi मंगल की दृष्टि रहने से उत्साह एवं सौभाग्य में वृद्धि होगी, धनागमन के साधनों में वृद्धि होगी, यानी धन प्राप्ति के साधन आपके सामने प्रस्तुत होंगे, आपके रास्ते खुलेंगे धन प्राप्ति के। सत्रह अक्टूबर से सूर्य की भी उच्च दृष्टि रहने से रुके हुए कार्यों में सफलता मिलेगी, किसी नवीन कार्य की योजना बनेगी और उसमें आपको सफलताएं भी मिलेगी। प्रतिदिन सूर्य भगवान को अर्घ दें, साथ ही आप हनुमान जी के चोले भी चढ़ाएं, ये आपके लिए बहुत ही अच्छा है। mesh Rashi का राशिफल।
दूसरी जो राशि है वह है vrashabh rashi. शुक्र सप्तमस्त केतु युक्त रहने से किसी विशिष्ट व्यक्ति के सहयोग से कोई बिगड़ा हुआ काम बनेगा। परिवार में शुभ मंगल कार्य भी संपन्न होंगे। अकस्मात धन का लाभ होगा। दाम्पत्य जीवन में खुशहाली आएगी, लेकिन किसी बात को लेकर के आपस में टकरार हो सकती है। इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। जो भी कार्य करें आप सोच समझ के करें, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। तीसरी जो राशि है वह है Mithun Rashi. Mithun Rashi वक्री एवं मार्गी अवस्था में बुध चतुर्थ यानी चतुर्थ भाव में रहने से पराक्रम में वृद्धि, धर्म कर्म की ओर आपका रुझान होगा, यानी आप धर्म कर्म की ओर आपका मन जाएगा। आप धर्म कर्म करोगे, दूसरों की सहायता भी करेंगे, इससे आपके मन में खुशी होगी, आपके परिवार में भी खुशी होगी। लेकिन शनि की ढैया के कारण परिवार में मतभेद पैदा हो सकता है, किसी बात को लेकर कलह हो सकता है। इस बात का भी आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। कोई भी ऐसा कार्य नहीं करना है जिससे परिवार में परेशानी खड़ी हो। kark rashi मासारंभ यानी महीने की शुरुआत, अक्टूबर के महीने की शुरुआत में हालत कुछ सुधार होंगे, बिगड़े हुए कार्य बनने शुरू हो जाएंगे, उच्च प्रतिष्ठित लोगों से मेलजोल होगा। सत्रह के बाद चतुर्थ नीच सूर्य पर शनि की दृष्टि आपके कार्यों को बिगाड़ सकती है, व्यापार में उतार चढ़ाव आ सकता है, वह परिवार में भी अनेक प्रकार की परेशानी आ सकती है। तो इसलिए माता लक्ष्मी का व्रत करते समय माता के सामने आप अपनी मनोकामना जरूर बोलें। Singh Rashi जो भाग्यशाली राशियों में से एक है, सोची हुई योजनाओं में सफलता, धन का लाभ और सत्रह से सूर्य नीच राशिगत होने से व्यवसाय में परेशानी हो सकती है, लेकिन परिवार में खुशी का माहौल रहेगा। बिगड़े हुए कार्य आपके बनने शुरू होंगे और संतान का सुख भी आपको मिलेगा। बहुत ही अच्छा योग एक प्रकार से आप कह सकते हैं। अगली जो राशि है इसका योग भी बहुत ही अच्छा है, विशेष ही प्रभावशाली योग है तुला राशि। तुला राशि का योग आपके सभी कार्य बनने शुरू होंगे, परिवार में शुभ मंगल कार्य शुरू हो जाएंगे, खर्च बढ़ेंगे शुभ कार्यों पर, संतान संबंधित चिंता भी दूर होगी, परिवार में जो मतभेद हैं वह दूर होंगे, वह धन का लाभ मिलना भी शुरू हो जाएगा, विशेष योग है। वहीं वृश्चिक राशि वालों को भी लाभ मिलेगा। काफी समय से यह राशि इतनी शुभ नहीं थी, लेकिन अब शुभ होगी। अक्टूबर में नवीन कार्य की योजना बनेगी, कार्यों में ज्यादातर कार्यों में सफलता मिलेगी, संतान धन का लाभ मिलेगा। धन की जो आपकी आशा है वह आपको जो आपके मन में धन की अभिलाषा है कि इतना धन मुझे प्राप्त होगा या आप धन प्राप्ति के लिए कहीं इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उसमें भी आपको सफलता मिलेगी। जमीन जायदाद का क्रय विक्रय भी आपको प्रारंभ होगा। साथ ही बारह में सूर्य पर शनि की दृष्टि रहने से परिवार में आवश्यक खर्चों की वृद्धि होगी। आपके अंदर क्रोध भी बढ़ सकता है, इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। कोई भी ऐसा कार्य ना करें जिससे परिवार में मतभेद पैदा हो, इस बात का भी विशेष रूप से ध्यान रखें। कुंभ राशि, नवीन कार्यों की योजना, नवीन कार्यों में सफलता, साधनों में विस्तारवाद यानी आपके आय के साधन बढ़ेंगे, संतान धन का योग बनेगा। सत्रह से भाग्यस्थ सूर्य पर शनि की दृष्टि रहने से पारिवारिक मतभेद उत्पन्न जो थे वह दूर होंगे, व्यर्थ की भागदौड़ भी दूर होगी। माता लक्ष्मी की कृपा से भाग्योदय होना शुरू हो जाएगा आपका। बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। तो ये राशियां विशेष ही शुभ थीं, लेकिन कुछ राशि वालों को विशेष रूप से ध्यान भी रखना होगा। कई ऐसी राशियां हैं जिनको आर्थिक परेशानी हो सकती है, वह संतान की ओर से भी टेंशन रह सकती है। तो बारह राशि वाले माता लक्ष्मी का ये उपाय करें जो मैंने आपको बताया है, और ये व्रत बहुत ही प्रभावशाली होता है। साथ ही हनुमान जी के चोले भी प्रारंभ कर दें और भगवान शिव जी का अभिषेक नियमित रूप से करते रहें। भगवान शिव की कृपा से आपके बिगड़े हुए कार्य बनने शुरू होंगे और विशेष लाभ भी आपको देखने को मिलेगा। साथ ही इस दिन दोनों दिन बड़ वृक्ष आपके आसपास हो या मंदिर में हो तो वहां पर भी दीपक जला करके आए और परिक्रमा करें, विशेष लाभ होता है इससे। दोस्तों, कर्म करने से भाग्य बदल जाता है, तो आप ये कार्य करते रहें। ये राशियां बहुत ही अच्छी हैं। संतान जो भी आपके मन में कामना है, हर प्रकार की मनोकामना पूरी होगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सबको पता चल सके अपने राशि के बारे में। और जो भी चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बगल में बेल आइकन बटन को दबाएं।